हेलो गुड मॉर्निंग, जय श्री कृष्णा। एक बार फिर आपके लिए मैं वीडियो लेकर आया हूँ कक्षा दस हिंदी मीडियम के लिए। तो आज हम nikhilam विधि से वर्ग करेंगे। तो nikhilam विधि से वर्ग के अंदर ये चार क्वेश्चन दिए गए हैं पहली प्रश्नावली में। तो इन चारों में दो सूत्र है, एक तो है वर्ग से वर्ग करना वो आधार से है, और एक है उपाधार से वर्ग करना। तो जब आधार से वर्ग करते हैं तो इसका जो सूत्र है वो संख्या प्लस विचलन ओब्लिक विचलन का स्क्वायर। और जब उपाधार से वर्ग करते हैं तो ये इतना फॉर्मूला सेम रहेगा, बस इसमें जो गुणा होगा वो उपाधार अंक से और हो जाएगा। अब जो चौथा सवाल है एक सौ तीन का वर्ग करना, तो एक सौ तीन का जो वर्ग करेंगे तो जो संख्या आधार के पास के, यानी जो संख्या दस सौ या हजार के पास की है, तो वो क्वेश्चन अपन आधार से ही करेंगे, तो उसमें ये वाला सूत्र लगेगा। और जो क्वेश्चन आधार का मल्टीपल है, आधार का गुणज है, यानी दस का गुणज, सौ का गुणज या हजार का गुणज वाली कोई संख्या है, तो अपन जो सूत्र है वो उपाधार वाला लगाएंगे। अब चौथा क्वेश्चन एक सौ तीन, तो एक सौ तीन में जो आधार है वो है सौ, क्योंकि ये संख्या सौ के पास की है, और विचलन है वो सौ से तीन ज़्यादा है, तो इसलिए प्लस का तीन। अगर संख्या है वो आधार से छोटी होगी तो विचलन माइनस का आएगा। तो यहाँ जो संख्या है वो आधार से बड़ी है, इसलिए विचलन यहाँ पे प्लस का। अब एक सौ तीन का वर्ग करेंगे तो संख्या प्लस ये विचलन कितना है तीन, ओब्लिक और विचलन तीन का स्क्वायर, क्योंकि फॉर्मूला ऊपर यहाँ लगाया हुआ पड़ा है तो हम बार बार अपन क्वेश्चन में नहीं लिखेंगे, लेकिन जब एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तब आपको ये फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। एक सौ तीन में ती-, तीन जोड़ेंगे तो ये हो गया एक सौ छः और तीन का वर्ग हो गया नौ। अब कई बार हम इसको डायरेक्ट नौ भी लिख सकते हैं यहाँ इस ओब्लिक के बाद में, लेकिन यहाँ जीरो नौ क्यों लिखा है, क्योंकि आधार सौ है तो सौ आधार में दो दो अंक नीचे उतारने होते हैं। तो दो अंक नीचे उतारने के लिए अभी अपने पास ये जीरो नौ है, अगर नहीं है आपने पहले जैसे नौ ही लिख दिया सिर्फ, तो आपको फिर यहाँ जीरो लगाना पड़ेगा, क्योंकि आपको दो अंक उतारने हैं तो यहाँ जीरो नौ मिल करके ये दो अंक होंगे। अगर आधार दस होता तब यहाँ सिर्फ नौ लिख सकते थे। तो अभी जीरो नौ है, इसको एज it is नीचे उतार दिया। उसके बाद ये आगे इसको कोई भी हासिल नहीं देगा, तो ये एक सौ छः भी एज it is आपको नीचे उतार देने। तो इसका आंसर आ गया एक सौ तीन का वर्ग दस हजार छः सौ नौ। अब क्वेश्चन नंबर जो पांचवा है वो है पिचानवे का वर्ग करना। तो पिचानवे का जब वर्ग करेंगे तो पिचानवे ये भी सौ के पास की संख्या है, तो इसमें भी आधार है वो सौ लेंगे।
और जो विचलन है वो ये सौ से कम है पाँच, तो इसलिए विचलन आ जाएगा ये माइनस का पाँच। अब सूत्र इसमें आधार वाला लगेगा, तो आधार वाला ये सूत्र संख्या प्लस विचलन ऑब्लिक विचलन का स्क्वायर। तो संख्या है पिचानवे प्लस विचलन है ये माइनस का पाँच ऑब्लिक और ये माइनस पाँच विचलन का स्क्वायर। अब ये पिचानवे में से पाँच माइनस होंगे, क्योंकि जब प्लस का माइनस से गुणा करेंगे तो यहाँ माइनस आएगा, तो पिचानवे में से पाँच माइनस करोगे तो ये हो जाएगा नब्बे ऑब्लिक माइनस की संख्या है, लेकिन घात जब सम संख्या हो, दो हो, चार हो, छः हो, आठ हो, तब आपको जो यहाँ पे आंसर लिखोगे ये आंसर धनात्मक आएगा। अगर घात विषम संख्या में है तो यहाँ पे जो अंक लिखोगे वो ऋणात्मक आएगा। तो अभी माइनस पाँच की घात दो है तो पाँच का वर्ग पच्चीस होता है, तो इसलिए माइनस पाँच का वर्ग भी पच्चीस होगा, वो प्लस का ही होगा। अब आधार यहाँ पे सौ है तो दो अंक चाहिए अपने को हर ओब्लिक के बाद में, तो यहाँ पे दो ही अंक है अपने पास पच्चीस, तो ये पच्चीस एज इट इज नीचे उतार देंगे। ये आगे इसको कोई भी हासिल नहीं देगा, तो ये नब्बे भी एज इट इज, तो इसका उत्तर आ जाएगा नौ हज़ार पच्चीस। तो ये पचानवे का वर्ग हो गया। अब छठा क्वेश्चन है दो सौ चार का वर्ग करना। तो दो सौ चार में जो ये दो सौ चार है ये आधार के पास का नंबर नहीं है, तो ये आधार का गुणज है, तो इसलिए यहाँ पे दो सौ चार है ये सौ का गुणज है, तो आधार तो यहाँ पे आप सौ ही लोगे, लेकिन यहाँ पे उपाधार की जरूरत होगी। तो जो उपाधार है, उपाधार जो संख्या आधार के पास नहीं है उसकी गुणज के पास की संख्या है, जैसे दो सौ के पास की संख्या है तो इसमें उपाधार हो जाएगा दो सौ। अब एक इसमें आएगा उपाधार अंक, तो उपाधार अंक कैसे निकालते हैं कि या तो सौ का ये दो सौ कितना गुणा ऐसे कर सकते हो, या दो सौ में सौ का भाग दे करके, दो सौ में सौ का भाग देंगे तो उपाधार अंक आ जाएगा दो, तो ये हो गया उपाधार अंक। अब ये फॉर्मूला आपको यहाँ पे लिखना है हर क्वेश्चन के अंदर, जब भी एक क्वेश्चन आएगा एग्जाम में तो ये उपाधार से वर्ग है तो ये फॉर्मूला लिखोगे। मैं यहाँ पे डायरेक्ट ये इसका सॉल्यूशन लिख रहा हूँ क्योंकि फॉर्मूला अपना ऊपर लिखा हुआ है। तो फॉर्मूला है उपाधार अंक, तो यहाँ दो सौ चार के वर्ग में उपाधार अंक है अपने पास दो ब्रैकेट में संख्या दो सौ चार प्लस सॉरी इसके अंदर जो विचलन हो रहा है तो विचलन दो सौ चार है। अब इसका जो तुलना करेंगे वो दो सौ से करेंगे, तो दो सौ चार दो सौ से बड़ा है तो ये चार आ जाएगा प्लस का विचलन। अब दो सौ चार में विचलन जोड़ेंगे तो विचलन है वो चार प्लस का ऑब्लिक और विचलन का स्क्वायर।
दो सौ चार में चार जोड़ोगे तो ये हो जाएगा दो सौ आठ। दो सौ आठ का गुणा करेंगे दो से और चार का जो वर्ग होता है वो सोलह। दो सौ आठ को दो से गुणा करेंगे तो ये हो गया चार सौ सोलह ऑब्लिक सोलह। तो आधार यहाँ सौ था तो दो दो अंक उतारने होते हैं। यहाँ पे अपने पास सोलह में दो ही अंक है तो ये दो अंक एज इट इज नीचे उतार दिए सोलह। अभी सोलह इसको आगे कोई भी कैरी नहीं देगा तो ये चार सौ सोलह का भी चार सौ सोलह रहेगा। तो ये इसका आंसर आ जाएगा इकतालीस हजार छः सौ सोलह। अब अगला क्वेश्चन है दो सौ पच्चीस का वर्ग करना है तो दो सौ पच्चीस है, ये दो सौ के पास की संख्या है तो दो सौ है वो सौ का गुणज है तो यहाँ पे आधार है वो तो सौ ही लिखेंगे। अब ये दो सौ के पास की संख्या है तो उपाधार उपाधार हो गया दो सौ और उपाधार अंक उपाधार अंक दो सौ में सौ का भाग देंगे तो उपाधार अंक आ गया दो। अब इसका जो फॉर्मूला एक बार मैं वापस लिख देता हूँ। तो उपाधार से अंक से जब आप वर्ग करते हो तो इसके वर्ग का फॉर्मूला ये होगा, उपाधार अंक संख्या प्लस विचलन ऑब्लिक विचलन का स्क्वायर। अब उपाधार अंक है यहाँ पे, सॉरी इसके अंदर जो विचलन और निकालना है तो जो विचलन है ये है 225 है, वो 200 से 25 ज़्यादा है तो इसलिए विचलन आ गया प्लस का 25। तो जब 225 का वर्ग करेंगे तो यहाँ पे उपाधार अंक, तो उपाधार अंक है अपने पास दो ब्रैकेट में संख्या, तो संख्या है 225 प्लस विचलन 25 ऑब्लिक विचलन का स्क्वायर, तो 25 का स्क्वायर। 225 में 25 जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा 250, इसका गुणा करेंगे दो से, 25 का जो वर्ग करेंगे तो 25 का वर्ग होता है 625। अब 250 का दो से गुणा करेंगे तो ये हो गया 500 ऑब्लिक 625। अब आधार यहाँ पे 100 है तो दो अंक उतारने होते हैं अपने को, तो यहाँ पे अपने पास ऑब्लिक के बाद में तीन अंक है, तो यहाँ सिर्फ आपको दो ही अंक उतारने हैं नीचे, तो दो अंक है ये 25, इनको आप एज इट इज नीचे उतार दोगे। अब जो बाकी बचे हुए जितने भी अंक होते हैं तो यहाँ सिर्फ एक ही अंक है, ये आगे वाले कॉलम में हासिल के रूप में चला जाएगा, तो ये छः यहाँ पे जा कर के जोड़ हो जाएगा इसका, तो 500 में छः जोड़ेंगे तो ये हो गया 506। अब ये 506 एज इट इज यहाँ पे लिख देंगे तो ये 225 का वर्ग हो पचास हजार छः सौ पच्चीस।
तो आप सभी विद्यार्थी जो कि नौवीं कक्षा से अभी दसवीं में प्रमोट होकर आए हैं या जो अभी दसवीं में है जिनका अभी तक पेपर हुआ नहीं है अभी तक मैथ का, तो उन सभी विद्यार्थियों से अनुरोध है कि घर में रहिए, सुरक्षित रहिए इस लॉकडाउन के अंदर, और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि आपके लिए नए नए जो वीडियो हैं वो क्लास दस के गणित के लिए वो बना करके मैं अपलोड कर सकूं। तो मैंने ये वैदिक गणित का ये इंग्लिश मीडियम का तो वीडियो बना करके चैनल पे लगा दिया है, अभी हिंदी मीडियम के लिए बना रहा हूँ। तो हिंदी मीडियम के सात क्वेश्चन तो हो गए हैं, बाकी जो उन्नीस क्वेश्चन है टोटल।